In this video we will be discussing everything about International Chemistry Olympiad. Chemistry Olympiad क्या होता है, इसके क्या-क्या stages होते है, किस तरह से इसकी तैयारी करनी है, ये सारी discussion इस एक वीडियो में आपको मिल जाएंगी, एंड तक अवश्य देखेगा, आपको बड़ी पसंद आई गये वीडियो, हम चाहा हिस्सों में बात करेंगे, पहली information, जनरली इस exam की क्या रहती है, दूसरा कितने stages हो, क्या-क्या stages होता है, तीसरा preparation कैसे करनी हो, चौथा सबसे important सवाल, क्या आपको ICHO की तयारी करनी चाहिए इस चैनल पर Chemistry Olympiard, और भी कही सारे Olympiard और JEE preparation related काफी सारी information रहती है, तो subscribe करिएगा, और bell notification दबा दीजिएगा, and like this video for most such videos, and यदि आपको ICHO की JEE के साथ preparation करनी है, तो akadboost.com जो हमारी website है, उसका link description मिल जाएगा, आप देख सकते हैं, तो चलिए बात करते हैं, information, तो देख अपने sports person, जो best athletes होते हैं, उनको बेचके उनके भीश में भीड़ात कराके, यह determine किया जाता है कि best कौन है, वैसे ही intellectual या academic world में, Olympiards conduct होते हैं, जिसमें different different countries के लोग participate करते हैं, आप उसमें compete करते हैं for the price, okay, अब यहाँ पे बहुत सारे private body के Olympiard भी होते हैं, लेकिन यह जो Olympi के लिए, ठीक है, इसके advantages में बता देता हूँ, पहरी बात, यदि आप ICHO की preparation कर रहे हैं, तो आपकी chemistry इतनी ज़्यादा लेवल की होगी, कि आप basically कोई सा भी exam इंडिया लेवल पर निकाल सकते हो, बहले ही वो J.E. हो गया, N.E. हो गया, whatever it is, J.E. advanced, J.E. male, सब में आपको अगा, boards वगेरा में, दूसरा, अगर आपके पास medal होता है, तो वो एक बहुत बड़ी lifetime achievement मानी जाती है, आप किसी भी international university में chemistry या किसी और subject को पढ़ने के apply करता है, और आपके पास international chemistry olympiard का medal है, तो एक अलगी आपकी profile दिकल के आती है, and you are more likely to get admission, and even if you don't go to the international level, यदि आप उसके preparation भी करते हैं, और stage 1 clear कर लेते हैं, stage 2 clear कर लेते हैं, उनके भी काफी जारे advantages होते हैं, तो ये exam जो है, ये आपकी Homey Baba Center of Science Education कराती है, जो एक बहुत ही बहतरी इंस्टिटूट है, मॉंबई में सिथित है, बार्ख एरिया में, वहाँ पे इसकी conduction करा ही जाती है, इसके ल नाम दे को बदलते रहते हैं, उस पे ध्यान नहीं देंके, stages क्या क्या है, तो पहला होता है, NSEC, इसको पहले कह रहते हैं, अब उसको कहते है IOQM, ठीक है, Indian Olympiad, IOQC, Indian Olympiad Qualifier for Chemistry, तो इसमें आपके questions रहते हैं, objective type, आपको solve करने रहते हैं, और अगर आपका उनमें अच्छा score आता है, तो आप second stage के लिए select हो जाते हैं, तो यहाँ पे merit list निकलती है, लगबग 300 students next level के लिए select होते हैं, ठीक है, फिर next level होता है, आपका, उसमें ये 300 students देते हैं, Olympiad at different centers across the country, तो वहाँ पे थोड़ा ये subjective type paper रहता है, काफी difficult रहता है, जो first level paper होता था था आपना IOQC, वो थोड़ा J.E. main से थोड़ा सा अबब, J.E. advance से थोड़ा सा बिलो, जो second stage रहता है, ठीक है, वो रहता है आपका थोड़ा सा बतलब INCHO जिसको कहते है, Indian National Chemistry Olympiad, वो थोड़ा J.E. advance से भी अबब लेबल का रहता है, उसमें subjective questions आते हैं, और काफी detailed depth पे questions आते हैं, मेरा मानना य यदि किसी बच्चे ने J.E. की preparation अच्छी की हुई है, तो वो इन questions को more or less attempt कर सकता है, but you need some knowledge of the Olympiad as well, फिर यहां पे जो बच्चे exam क्लियर करते हैं, उन में से 35 बच्चों को लगब एक Olympiad camp में invite किया जाता है मुंबई में, okay, मैं दो बार क्वालिफाइ किया हूँ उस camp के लि पर किया हूँ है, chemistry का तो मैंने हलाकि नहीं attend किया था, क्योंकि मैं astronomy वाले के select हो गया, तो यहां पे camp होता है, बड़ा ही अच्छा camp होता है, वहां पे आपको scientist वगएरा सिखाते नहीं नहीं चीज़े, lectures होते है, practical होते है, फिर आपके exam होते है, theoretical भी, practical भी, और वहां पे ए बच्चों को आपसे train गिया जाता है, कुछ mock test दिये जाता है, practical वगएरा के, और इन सभी बच्चों की जो passport, visa वाली चीज़े होती होती है, वो भी वहीं पे होती है, और उसके just बात, international olympiard के लिए वो लोग flight लेके जाते है, सब कुछ government expense पर होता है, in fact आपको कुछ पैसे भी मिलता है, daily basis पे for spending as an allowance, तो वो चीज़ भी काफी अच्छी रहती है, वो आप फॉरेन में जा रहे हो, गुमने फ्री में, और वहाँ पे खर्चा गरने का पैसा भी मिल रहा है, इससे बड़ी हो सकता है, ठीक है, तो वहाँ पे लगबग 10-15 दिन का वो olympiard रहता है, उस international country जहां पे भी हो रहा है, जैसे for example Australia में हो रहा है, तो वहाँ पे 15 दिन आप रहते हो, compete करते हो, exams होते हैं, फिर last पे ceremony होती ही, जिसमें आपको award दिया जाता है, लगबग 50% लोगों को कोई नो कोई medal मिल जाता है, टॉप 10-15% लोगों को gold मिलता है, फिर silver, फिर bronze इस तरका रहता है, फिर उसके बहुत ही शांदर after party भी रहती है, ठीक है, तो यह मैंने का आप information और stages के मारा में बता दिया है, अब preparation कैसे करनी है, ठीक है, तो मेरा देखो, personally मानना ये है, कि जादा तर बच्चों को ना, chemistry Olympiad की या physics Olympiad की ना करके, जैई की preparation पर ध्यान देना चीए, इ तो मेरा मानना ये है, कि आप बहुत ही अच्छे से अपनी जैई preparation कर लीजिए, इससे क्या होगा, आप Physics Olympiad के लिए भी प्रिपार हो जाओगे, आप Chemistry Olympiad के लिए भी प्रिपार हो जाओगे, आप Astronomy Olympiad के लिए भी प्रिपार हो जाएगे, and most importantly, आपका जैई preparation भी बहुत अच नेट से ढूंड गया, उससे क्या फायद है क्योंकि नेट विट सॉलूइशन आपको इनकी बुकलेट्स लिए आती, ऑफिशल HBCC की, उनको आप उनकी वेबसाइट से ओडर कर सकते हैं, तो उनने कहें कि आपको विट सॉलूइशन पूरा पेपर ही मिल जाता है, तो इससे मैं कोई foreign author की books अगरा हो गई, Atkins हो गई, JD Lee हो गई, या इस तरह की कोई Jerry March हो गई, these kind of books मैं पढ़ा करता था, जो बहुत मोटी होती थी, बहुत time consuming होती थी, जबकि जो knowledge चाहिए होता है, ICHO के लिए वो 99% आपका JEPREP के अंदर content है, मतलब अगर आप तोड़ी advanced level के JEPREP कर इसलिए मेरा suggestion यह, कि preparation करने का best तरीका है, कि आपकी जो भी JEPREP चल रही है, अपने coaching में या online या जैसे भी, उसके साथ आप ICHO के, INCHO के previous year questions अगरा देखो, कोई चीज समझ में ना है, तो उनकी solutions देखो, उनको net पे सर्च कर लो, इस तरह से थोड़ी practical learning करो, question based learning करो, ठीक आप अलग से पढ़ लीजे, या कोई question आप से नहीं बना, let's say 2012 के ICHO का, तो आप उस question को सच करिए और उस topic को पढ़ लीजे, I think this is a much better approach for preparing, अब बात करते हैं, क्या आपको prepare करना भी चाहिए, ठीक है, तो मेरा ही मानना है, कि देखो, जादातर बच्चे जो होते हैं, इंड preparation करनी है, और आप 3-4 Olympiard देदो, physics भी देदो, astronomy भी देदो, chemistry भी देदो, आपके जिसमें सबसे अच्छे नमबर आ रहे हैं, जिसमें सलेक्टो है, उसके लिए आपको time मिलता है, आप उसके लिए specifically तयारी कर सकते हो, ठीक है, अब अब अगर ऐसे बच्चेों कि यार, आप आपको अपने J.E.N.E.T. जो आपका backup option चाहएद हो सकता है, उसके लिए आपको काफी help मिल जाएगी, ठीक है, तो the reason I recommend people to prepare for this exam is, क्योंकि इसमें की downside नहीं है, अगर आपने ICHO की international level में preparation कर दिया है, तो it is very similar to the level of J.E. Advanced, ठीक है, या निट भी कह सकते हो, तो in that case it will help you with your J.E या निट की preparation also, यहाँ पर मुझे J.E.A. निट लेखना चाहिए है, क्योंकि हमारे तो निट के भी courses है, ठीक है, anyway, so I don't think इसकी preparation करने में कोई बुराई है, आपको इसकी preparation definitely करनी चाहिए, लेगिन बुराई कब हो जाएगी, जब आप chemistry के चक्कर में बाकी सब चीज़े बू भूल जाते है, ठीक है, आपको अगर इवन एक researcher भी बनना है, तो you don't need to clear an Olympiad, what you need is a good college, good faculties, और वो हमें कहीं बार मिलती है, ICER examination के थ्रू, J.E.A. examination के थ्रू, तो उसमें अगर आप preparation, उसमें अगर आप अच्छा perform नहीं करोगे, तो आपका वो सपना रह जाएगा, और न 10-15% extra time निकाल सकते हो, but don't ignore other subject, don't ignore your boards, don't ignore your physics, don't ignore your mathematics and or biology, and most importantly, don't ignore to enjoy your life as well as a student, तो I hope ये वीडियो आपको informative लगी हो, मैंने चारो points कवर कर दिये, अगर कोई और query हो, आप comment section में पूछ सकते हैं, मैं उसको बिल्कुल बताऊंगा, या फिर आप मुझे मिले Instagram account पे follow करके, वहाँ भी query पूछ सकते हैं, description में लिंक मिल जाएगा, अगर आपको अपनी J.E.A. जी preparation करनी है, and with that आपको I.E.C.H.O. लेवल का भी तयारी करना है, तो best resource तो मैं कहूंगा, आप नमारे online course में उन्रोल हो सकते हैं, जिसका link description में मिल जाएगा, ये इंडिया के some of the most affordable and quality courses है, ठीक है, या तो आपको courses इससे सस्ते मिलेंगे, तो वो quality नहीं होंगे, या अगर मि जाएगे, बहुत ज़्यादा इससे high quality वैसे मिलने नहीं है, तो वो बहुत ही जादा ऐसा हुगा कि वोई one-to-one tutoring चलरी है, किसी बहुत बड़े professor वोई अलग चीज हो जाती है, otherwise this is the best quality course you can get for your J.E.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E okay, हमारी बाकी faculties भी mostly I.E.T.S. जाइस तरे के लोग हैं, जब बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे और आपके सारे के सारे के सारे के सारे के सारे के सारे के सारे जाएगे जाएगे और आप डेफिनिटली बहुत अच्छे से, ना सिफ अपनी J.E.E.P.R.E.P.R.E.P.R.E.P.R प्रिशे भी बहुत अच्छे से कर पाऊगे, तो दू चेक इट आउट, लिक इस इन देस्क्रिप्शन, ठीक है? अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो, तो टोड़े इस वर्ड जो आज का वर्ड है, इत वी प्यानो, ठीक है? तो प्यानो के साथ आप एक सेंटेंस म अचके इस आप अगे कमेंड करिये लिका आप एक स्वाशन थी बाचे रहे हैं